बहुत सारे अपडेट्स है जो कि आप लोगों के साथ शेयर करना था। कारण है जिस वजह से आप लोगों का वीज़ा जो है डिले हो रहे हैं। अभी Israel जाना सेफ़ है और Israel से सीधे आपको जो है ज़मीनी हकीकत बता रहा हूँ। फ़्लाइट अभी चल रहे हैं, शुरू हो गया है, बहुत सारे लोग आ रहे हैं। पूरे ब्लॉग को देखिए, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो फ्रॉड लोगों से संभाल के रहिए, बच के रहिए। हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो चलिए मैं सीधे Israel से आ गया हूँ एक और ब्रांड न्यू वीडियो लेके। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग एकदम मस्त हो, मैं भी अच्छा हूँ। देखिए आप लोग देख सकते हो मैं बाहर आया हूँ और बहुत सारे अपडेट्स है जो कि आप लोगों के साथ शेयर करना था। तो मैंने सोचा बाहर चलते हैं, आप लोगों को बाहर का नज़ारा थोड़ा बहुत दिखा देंगे और साथ में जो इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों से करना है वो भी आप लोगों को जो है बता देंगे। दोस्तों अगर आप Israel आना चाहते हो और Israel आने के लिए प्लान कर रहे हो, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए, जैसे कि वीज़ा के बारे में, फ़्लाइट का क्या शेड्यूल है, क्या स्टेटस है अभी, ये सब चीज़ें सारे इस ब्लॉग में मैं जो है आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा। तो आप लोग ब्लॉग को देखिए, स्किप मत कीजिए, पूरे ब्लॉग को देखिए, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगा। दोस्तों अगर इस चैनल पे आप पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके Bell icon को दबा दीजिए, notification ऑल कर दीजिए, ताकि ऐसे यूज़फुल इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों जैसे लास्ट ब्लॉग में मैंने आप लोगों को बताया था कि जैसे कि फ़्लाइट का न्यू शेड्यूल और अपडेट्स होगा तो मैं आप लोगों को बताऊंगा। वो बताने से पहले आप लोगों को एक बात बता देता हूँ। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं कि अभी Israel जाना सेफ़ है क्या, Israel में स्थिति कैसा है, माहौल कैसा है। तो आप लोग खुद देख सकते हो, मैं बाहर आया हूँ, इसी वजह से मैं बाहर आया हूँ ताकि आप लोगों को जो है थोड़ा माहौल जो है दिखा देता हूँ। आप लोग खुद देखिए, आप सोचिए कि सब कुछ Israel में नॉर्मल है, माहौल जो है। अभी देखिए Israel में फ़िलहाल जो है एक छुट्टी का माहौल चल रहा है, फेस्टिवल चल रहा है। ये है पेसाक और पासोवर कहते हैं। ये अभी आज ख़त्म हो जाएगा ये, उसके बाद फिर नॉर्मल शुरू हो जाएगा, मतलब काम का डे शुरू हो जाएगा। देखिए मीडिया का खबर आप अगर सुन रहे हो तो मीडिया अभी भी जो है सब कुछ चीज़ें हैं बड़ा चढ़ा के बता रहा है, तो आपको जो है बिल्कुल डरा देगा। तो मीडिया का खबर उतना सीरियसली आप मत लीजिए। मैं Israel में हूँ और Israel से सीधे आपको जो है ज़मीनी हकीकत बता रहा हूँ, तो वो आप देखिए, तो सब कुछ आपको जो है यहाँ पे नॉर्मल नज़र आया होगा। तो बिल्कुल डरिए मत, आप Israel आराम से आइए। बहुत सारे लोग आ रहे हैं, बहुत सारे लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं कि 22 तारीख 24 तारीख बहुत सारे लोग आए हैं, तो सब कुछ सेफ है, आप लोग आराम से आइए। दोस्तों अगर आपको पता नहीं कि Israel में आने के टाइम क्या-क्या चीज़ें लेके आए और Israel में आने के बाद क्या-क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये सारी चीज़ें अगर आपको जानना है तो मैंने ऑलरेडी दो ब्लॉग लास्ट वीक अपलोड किया हूँ, तो वो जाके आप लोग जो है देख सकते हो। मैंने जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो वो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जब India से Israel आओगे तो आपको क्या-क्या चीज़ें लेके आना है, क्या-क्या पैक करना है, क्या-क्या नहीं पैक करना है, और इधर Israel में आने के बाद आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, तो ये सारी चीज़ें जो है आपको पता चलेगा। तो आप बात करते हैं वीज़ा के बारे में। देखिए बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि वीज़ा नहीं मिल पा रहे, क्या हो रहा है। देखिए आपको समझना है कि दो वजह है इसका। एक तो यहाँ पे जो है वार चल रहा था काफ़ी दिनों से, लास्ट पंद्रह बीस दिनों से, मतलब चल तो रहा है अक्टूबर से, लेकिन थोड़ा ज़्यादा हो गया था इस टाइम, उस वजह से डिले हो रहे हैं। ऊपर से ये लास्ट वीक जो है यहाँ पे Israel में एक छुट्टी चल रहा है, पेसा और पासओवर, तो ये दोनों मतलब कारण है जिस वजह से आप लोगों का वीज़ा जो है डिले हो रहे हैं। तो जैसे ही ये ख़त्म हो जाएगा उसके बाद आप लोगों को वीज़ा बराबर मिलेगा, आप लोगों का इंटरव्यू भी शुरू हो जाएगा, सब कुछ नॉर्मल होगा। आप लोगों को वेट करना पड़ रहा है, मैं समझ सकता हूँ कि जो लोग पैसा दे चुका हो और वेट कर रहे हो वीज़ा के लिए, उनके लिए थोड़ा मुश्किल का घड़ी है। तो मतलब टेंशन मत लीजिए, वेट कीजिए, दो चार दिन का बात है, सब कुछ जो है नॉर्मल हो जाएगा और आप लोगों को वीज़ा भी मिलेगा, आप लोग Israel भी आ जाएंगे। तो बिल्कुल मत डरिए, थोड़ा धीरज रखिए। इसके साथ साथ एक चीज़ मैं और बता देता हूँ। देखिए, बहुत सारे लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं कि India में बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं, क्योंकि देखिए आप एक डिस्परेट है, यहाँ पे आने के टाइम पे जो है बहुत सारे लोग आ रहे हैं, आप लोगों को पता है। तो इसमें क्या है, बहुत सारे फ्रॉड लोग हैं, इसको लेके एक बिजनेस कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि मैं कम पैसा से Israel भेज दूंगा। तो बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं, तो फ्रॉड लोगों से संभाल के रहिए, बच के रहिए, सावधान रहिए। और जो एक्चुअल एजेंट है और जो NSDC है, वहीं से आप जो है एक्चुअल जानकारी लीजिए। अननोन व्यक्ति का जो है झांसे में आके उनको पैसा मत दे दीजिए। उनको अगर पैसा दे देंगे तो आप जो है बिल्कुल ठग जाएंगे। तो किसी से भरोसा मत कीजिए। आप लोग जो है दोस्तों सीधे NSDC को मेल कीजिए और आपका जो भी सवाल है, जो भी क्वेरी है, आप सीधे सीधे उनको पूछिए, वो लोग तुरंत आपको जो है आंसर देते हैं। सब आपका जो भी डाउट है, डाउट सारे वो लोग क्लियर करेंगे। देखिए, बहुत सारे लोग मुझे ये भी comment करके पूछा है कि कौन सा एजेंट के साथ बात कीजिए। देखिए, मैं तो इस चीज़ के बारे में डिटेल्स आप लोगों को उतना नहीं बता पाऊँगा, लेकिन जो थोड़ा बहुत रिसर्च करने के बाद आज जो लोग आए हैं तो वो लोगों से बात करके मैंने ये पता किया कि दो एजेंट है जो कि आप भरोसा कर सकते हो, जो कि प्राइवेट एजेंट है। तो एक है डायनामिक और दूसरा है एशिया पावर। तो ये दो भरोसेमंद एजेंट है जो मतलब लोगों को India से Israel लेके आ रहे हैं। दोस्तों, आप बात करते हैं फ़्लाइट डिटेल्स के बारे में। देखिए, लास्ट ब्लॉग में आप लोगों को बताया था कि एयर India का जो फ़्लाइट है वो 22 अप्रैल से पोस्टपोन हो गया, हो गया 30 अप्रैल। तो अभी जो है दो दिन पहले फिर एयर India का जो है एक और नया update आया है और वहाँ पे बताया जा रहा है कि फिर से जो फ़्लाइट जो है सोलह मई से शुरू होगा। देखिए, पिछले ब्लॉग में मैं आप लोगों को बताया था कि 30 अप्रैल जो भी बना, मतलब एयर India बता रहा है, तो उम्मीद ये मत रखिए कि 30 अप्रैल से शुरू हो गया, ये फिर से पीछे जाएगा। तो मैंने ये बोला था कि पोस्टपोन होगा फिर से, देखिए हो गया। तो और बाकी रहे दूसरा Flights का, जो एयर India छोड़ के आप लोग और यूज़ कर सकते हो, वो है फ्लाई दुबई, जो कि दुबई होके आता है। तो वो फ़्लाइट अभी चल रहा है, शुरू हो गया है।
बीच में जो है दुबई में जो बाढ़ आने की वजह से थोड़ा कम हो गया था, वो बंद हो गया था, लेकिन वो फिर से शुरू हो गया तो आप लोग जो है फ्लाई दुबई यूज़ कर सकते हो। एक और है जो कि है इथियोपियन एयरवेज। तो इथियोपियन एयरवेज में भी आप लोग आ सकते हो, वो भी अभी चल रहे हैं, बराबर चल रहे हैं। तो फ्लाई दुबई और इथियोपियन एयरवेज ये दो यूज़ करके आप लोग Israel आ सकते हो। देखिए अभी जो बात यह है कि जो सरकारी संस्था से लोग India से Israel आ रहे हैं, उन लोगों को अभी Israel नहीं लेके आ रहे हैं, क्योंकि देखिए अभी थोड़ा वार सिचुएशन चल रहा है, तो किसी भी गवर्नमेंट नहीं चाहेगा कि वहाँ का जो लोगों को इधर इस स्थिति में लेके आए। और प्राइवेट वाले है जैसे कि एशिया पावर और डायनामिक वाले, वो लोग पैसे लेके, ये लोग ज़्यादा पैसा लेते हैं, चार पाँच लाख पैसे लेते हैं, तो वो लोग अभी भी लोगों को जो है भेज रहे हैं Israel. देखिए दोस्तों आप लोग आ सकते हो, लेकिन प्रॉब्लम क्या है पता है, फ़्लाइट का प्राइस जो है ना अभी बहुत ज़्यादा है। नॉर्मली फ़्लाइट का प्राइस कितना होता है, पैंतीस से चालीस हज़ार इंडियन रुपीज़ होता है, लेकिन अभी जो है वो लगभग अस्सी हज़ार रुपया आ रहे हैं। लास्ट वीक एक दोस्त आया है, वो इमरजेंसी के लिए उसको आना पड़ा India से, पता है कितना प्राइस दे के आए हैं, डेढ़ लाख रुपया। मतलब सोच सकते हो फ़्लाइट। तो आप लोग क्यों भाई इतना पैसा खर्च करके आओगे, रुक जाओ एक महीना पंद्रह दिन रुक जाओ, जब फ़्लाइट खुल जाएगा तब आना, तब जो है प्राइस भी कम हो जाएगा और यहाँ का माहौल भी एकदम पूरा जो परफेक्ट हो जाएगा। मुझे याद आया किसी ने मौसम के बारे में पूछ रहा था, तो इस टाइम जो है अभी जो है फ़िलहाल 18 डिग्री से 26-30 डिग्री मैक्सिमम जा रहा है, तो आप समझ सकते हो कि कितना अच्छा टेम्परेचर है और वेदर कितना अच्छा है अभी। तो धीरे धीरे बढ़ेगा, जैसे मई महीना आएगा और थोड़ा टेम्परेचर बढ़ेगा, 35 37 डिग्री तक जाता है, लेकिन ओवरऑल जो है वेदर बहुत अच्छा रहता है Israel में। दोस्तों देखिए बहुत सारे लोग जो है ना मुझे comment कर रहा है कि भैया आपसे बात करना है, कैसे बात हो पाएगा। इसके लिए सबसे आसान तरीका है कि आप लोग मेरा इंस्टाग्राम आईडी और फेसबुक आईडी जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दिया हूँ, वहाँ पे जाके मेरा इंस्टाग्राम आईडी पे और फेसबुक आईडी पे आप लोग पर्सनल मैसेज कीजिए, उधर जाके आप लोग फॉलो कर लीजिए और मुझे मैसेज कीजिए, मैं आप लोगों को आपका नंबर जो है शेयर कीजिए, या तो मैं अपना नंबर शेयर करूँगा आप लोगों से, फिर बात होता रहेगा। तो दोस्तों देखिए अभी जो है शाम होने वाला है और थोड़ा बहुत इधर उधर घूम लिया, आप लोगों से बात भी कर लिया, तो ये कुछ चीज़ें जो है बताना था आप लोगों को, कुछ Update आए हैं तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं, क्योंकि आप लोग इंतज़ार कर रहे होंगे। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको सही लगा तो आप एक लाइक कर दीजिए, comment कर दीजिए प्लीज़। भाई साहब आप लोग जो है ना, बहुत सारे लोग जो है ना गलत comment कर रहे हो, उल्टा पलटा comment कर रहे हो, तो उल्टा पलटा comment मत कीजिए भाई। मैं जो इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ अगर आपको काम का लगे तो अच्छा comment कीजिए, अगर आपको इंटरेस्ट नहीं लगता है कोई बात नहीं, आप स्किप कर दीजिए, लेकिन गलत comment मत कीजिए। इस Video को अगर आपको अच्छा लगे तो आप इस Video को जो है शेयर कीजिए, जो लोग Israel आना चाहते हैं, आने के लिए सोच रहे हैं उनके साथ। आज का Video जो है यहीं तक। आप लोग अच्छा रहिए, सेफ रहिए।
और गलत लोगों को झांसे में मत आइए, सावधान रहिए। मिलते हैं बहुत जल्दी एक और नया ब्लॉग के साथ, तब तक आप लोग सेफ रहिए।